गाइस जैसा कि आप देख सकते हो iQOO neo 8 series को जो है चाइना में लॉन्च कर दिया गया है एंड ये है आपका iQOO Neo 8 Pro। Unboxing की बात करें तो बॉक्स में आपको मिल जाएगा डिवाइस, बैक कवर, 120 वॉट का फास्ट चार्जर एंड एक टाइप सी का केबल। डिवाइस का लुक बहुत अच्छा है, प्रीमियम सा लुक है। वैसे बेस वेरिएंट की बात करें तो बारह जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन जी बी के स्टोरेज के साथ आता है। कैमरा अच्छे क्वालिटी का है। प्रो वाले वर्जन में आपको मिलेगा बारह जी बी रैम एंड सोलह जी बी का वेरिएंट्स के साथ पाँच सौ बारह जी बी स्टोरेज होगा। इस डिवाइस में पहली बार एक प्रोसेसर यूज़ किया गया है जो कि है आपका डायमेंसिटी का 9200 प्लस एंड इसका एन टू टू स्कोर जो है वो आया है तेरह लाख अंठावन हज़ार नौ सौ ग्यारह, जो कि सारे एंड्रॉयड डिवाइस में सबसे ज़्यादा है। डिवाइस की बात करें तो डिवाइस रन करता है आपका Android 13 बेस्ड जो आपका Origin OS 3.0 है उस पर एंड लुक बहुत अच्छा है डिवाइस का, हैंडलिंग बहुत अच्छा है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं ये ब्लैक कलर में है। बैटरी की बात करें तो पाँच हज़ार एम ए एच का इसमें बैटरी है जो कि आपका सपोर्ट करता है 120 वॉट के फास्ट चार्जिंग को। एंड इस डिवाइस में आपको मिल जाएगा 5G का सपोर्ट विथ Bluetooth 5.3। डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको मिल जाएगा 6.78 इंच का 1.5K का AMOLED डिस्प्ले जो कि सपोर्ट करता है 144 हर्ट्ज़ के refresh rate को, मतलब स्क्रीन बहुत स्मूथ काम करेगा, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। वैसे iQOO neo 8 का जो बेस वेरिएंट है उसमें आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 का प्रोसेसर एंड प्रो में आपको मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको बताया, मीडियाटेक है Dimensity 9200। Now camera की बात करें तो आपको 8 प्रो में मिल जाएगा 50 मेगापिक्सल का सोनी का मेन सेंसर के साथ एंड 8 मेगापिक्सल का ultra wide lens and front में आपको मिल जाएगा 16 मेगापिक्सल का सेल्फी के लिए कैमरा। वैसे वेट की बात करें, हैंडलिंग की बात करें तो डिवाइस बहुत लाइट वेट है पाँच हज़ार एम ए एच के बैटरी होने के बावजूद। एंड neo 8 pro का जो वेट है वो ऑलमोस्ट 190 ग्राम है, 196 ग्राम्स हैं। सो आपको हैंडलिंग में ज़रा सा भी प्रॉब्लम नहीं होगा। प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर बहुत तगड़ा दिया गया है, आप गेम खेल सकते हो धाकड़ सा, आप तगड़ा सा गेम खेल सकते हो, कोई भी गेम खेलोगे आपको कहीं भी लैग फील नहीं होगा। जैसा कि इसका iQOO neo 7 था उसमें भी लैग देखने को नहीं मिला था एंड इस वाले डिवाइस में भी आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा। इस डिवाइस में कैमरा का कॉम्बिनेशन अच्छा दिया हुआ है, 50 मेगापिक्सल का आपको मिल जाएगा सोनी का कैमरा प्लस फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का, मतलब कैमरा क्वालिटी अच्छा है। बैटरी की बात करें पाँच हज़ार एम ए एच का है जो कि सपोर्ट करता है 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग को, मतलब बैटरी अच्छा है, परफॉर्मेंस अच्छा है क्योंकि इसमें प्रोसेसर बहुत तगड़ा दिया हुआ है। प्रो की मैं बात कर रहा हूँ, प्लस डिस्प्ले जो है वो भी बहुत बेहतरीन है जो कि आपको मिल रहा है 1.5K का AMOLED with 144 refresh rate. So किसी भी डिवाइस में आपको बैटरी, प्रोसेसर, डिस्प्ले ये अच्छा होना चाहिए, साउंड क्वालिटी भी अच्छा है। सो गाइज़ ये था आपका iQOO neo 8 Pro।
आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं हूं akdeep and you are watching this video on my YouTube channel Deep's tech. मिलता हूं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें, टेक केयर, बाय बाय।